तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं, शुभकामनाएं ही दे सकते हैं क्योंकि मिठाई तो नहीं दे सकते, बहुत महंगा है। तो मेरे भाई यहाँ पर बात करेंगे England women versus Sri Lanka women's का जो मुकाबला खेला जाएगा। इंग्लैंड वोमेन्स क्यों विन करने वाली है, इंग्लैंड वोमेन्स के घर पे होगा। लेकिन कल जो हम लोगों ने वोमेन्स मैच कवर किया, मिनी जीएल क्या जीएल, सब पे अपने मेंबर्स ने तहलका मचा दिया। आप देख सकते हो जीएल चार हज़ार एक पे तीन रैंक। अब ये सोच रहे होंगे कि ये कैसा टीम है, लेकिन टीम जो था वो सेम टीम था और मैंने दस प्लेयर का टीम दिया, वो ड्रीम टीम था। क्या था? ड्रीम टीम। तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि उम्मीद हम लोग करेंगे कि रिजल्ट बेहतर जाए। उनचास वाले पे रैंक वन, बहुत दिल खुश होता है। स्मॉल लीग आप पाँच लाख भी विन कर लो ना, मुझे बहुत मज़ा नहीं आता, लेकिन ग्रांड लीग पे दो हज़ार रैंक वन आ जाओ, क्लेश हो जाए, कुछ हो जाए, दिल खुश हो जाता है, क्योंकि मैं ग्रांड लीग पे ही फोकस करवाता हूँ। तो मेरे भाई England women versus Sri Lanka women's का मुकाबला अगर यदि आप खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहां पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी कि बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार टीम बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करता हूं। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, एकदम सिंपल है मेरे भाई। हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट जो होता है टॉप कमेंट पे होगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उनकी सहायता जुड़ोगे ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे, बिल्कुल फ्री का फायदा आप उठा सकते हो। तो मेरे भाई हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात किया तो दोनों टीम 2022 में खेला था और आपको पता है इंग्लैंड वोमेन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, श्रीलंका वोमेन्स ठीक ठाक अपने घर पे खेलती है तो कुछ हद तक टक्कर देती है, लेकिन मेरा मानना है कि इंग्लैंड से सकना मुश्किल थोड़ा सा तो है। एंडी सिल्वा 25 जड़ा जो कि हाईएस्ट रन माना जाएगा। बाकी गेंदबाजी की छोर पे देखा जाए तो सोफी इलेस्टोन क्या कमाल का स्पिनर है भैया, ऐसा स्पिनर जो बीसवां ओवर उन्नीसवां ओवर डालने की क्षमता रखता है, साथ में बल्लेबाजी मिल जाए तो बल्लेबाजी से भी आपको योगदान देगा। सारा गेलेन अगर यदि सोफी इलेस्टोन को कोई संभल कर खेलेगा तो सारा गेलेन के ऊपर अटैक करना चाहेगा, लेकिन इतना भी बुरा गेंदबाज नहीं है तो गुच्छे में भी विकेटें ले जा सकता। एफ कैंप की बात के दो विकेटें लगे, ये पार्ट टाइम गेंदबाजी करता है, गेंदबाजी करना आसान इनका है नहीं क्योंकि प्रॉपर गेंदबाजी इनका खेल रहा है। आई वोंग की बात के एक मेडन साथ दो विकेटें फास्ट गेंदबाजी करती के स्काइबर ब्रंट ये भी फास्ट गेंदबाजी करती है। क्या एन स्काइबर भी गेंदबाजी करेगी, क्योंकि हंड्रेड मैच में हम लोगों ने देखा था वहाँ गेंदबाजी नहीं कर रही थी, तो वो फाइनल अपडेट टेलीग्राम चैनल पे तो बता दिया जाएगा। एक एफ सी की बात के चवालीस का योगदान दिया जो कि हाईएस्ट रहा। बाकी डकवर्थ लुइस का यहाँ पर चला था सिस्टम और यहाँ पर आसानी से विन कर लिया। आई रनावेरा श्रीलंका का जबरदस्त सबसे क्वालिटी स्पिनर, इन्होंने भी तीन विकेटें ले गए। ओ राणा सिंह है, देखो ये मीडियम फास्ट गेंदबाजी करते, देखोगे तो ऐसा लगेगा कि स्पिन गेंदबाजी कर रही है। चमारी अटापट्टू अगर यदि ये गेंदबाजी करेगी तो कैप्टन भास का ये भी अच्छा खासा चॉइस रहेगा, क्योंकि बल्लेबाजी लाजवाब करती है।
तो मेरे भाई यहाँ पर देखा जाए अपना लास्ट टी ट्वेंटी मुकाबला इंग्लैंड वुमेन्स जो है ऑस्ट्रेलिया के खेल खिलाफ खेल के आ रहे हैं। लगभग सारे गेंदबाज को एक एक विकेट मिला, लेकिन एन स्काइबर ब्रांट को दो विकेट तो सारा गेलेन को जीरो विकेट। तो सारा गेलेन को यहाँ पर पिटाई पड़ी थी, लेकिन यहाँ पर श्रीलंका के खिलाफ इंपॉर्टेंट रहेगी। एक एफ की बात के छियालीस का योगदान दिया, हालांकि अभी फॉर्म उतना खास नहीं चल रहा, लेकिन इंटरनेशनल में इन्होंने अच्छा खासा योगदान दे के आ रही। श्रीलंका के खिलाफ भी हाईएस्ट चौवालीस इन्हीं का नाम था। मेगन स्कट की बात किया दो विकेटें ले गई थी, तो वो तो इंग्लैंड वुमेन्स के खिलाफ। तो बाकी अब चलिए दूसरा स्कोर कार्ड इनका देखते हैं। बाकी दूसरा भी देखोगे तो दूसरा भी इंग्लैंड वुमेन ऑस्ट्रेलिया वुमेन से विन करके आ रही। तो इंग्लैंड वुमेन्स की बात की जाए तो यहाँ पर डेनियल वेट ने यहाँ पर छिहत्तर का योगदान दिया जो कि हाईएस्ट रहा। गेंदबाजी में देखी जाए सारा गेलेन सोफी लेस्टेन दो दो विकेटें ले गई। बाकी इस प्रकार से इनका गेंदबाजी रिकॉर्ड रहा। बात की जाए श्रीलंका वुमेन्स अपना लास्ट मुकाबला न्यूजीलैंड वुमेन्स से खेल के आ रहे, अपने घर पे खेली थी और यह मुकाबला श्रीलंका वुमेन्स ने विन किया। किसने किया क्या? आई रनावीरा ने तीन विकेटें, एस कुमारी जो कि स्पिन गेंदबाजी करती है दो विकेटें, कविशा दिलहरी ये भी स्पिन गेंदबाजी करते, बल्लेबाजी भी ठीक ठाक कर लेते, पिटाई पड़ी लेकिन एक विकेटें ले गए। श्रीलंका ने ओपन से ही फिनिश कर दिया। चमारी अटापट्टू की आतिशी पारी अस्सी और हर्षिता की बात की इन्होंने उनचास का योगदान दिया था। इनके अलावा दूसरा देखा जाए तो ये सेम न्यूजीलैंड के वुमेन्स के खिलाफ खेली और यहाँ पर इन्हें हार का सामना करना पड़ा। एच परेरा तैंतीस जो कि हाईएस्ट रही गेंदबाजी में देखा जाए, एक एक विकेट के दिलहरी आई रनावेरा ले गई, बाकी सारी फ्लॉप रहे और इनकी टीम को हार का सामना भी करना पड़ा। तो मेरे भाई चलिए जो इंपॉर्टेंट है कॉम्बिनेशन उनके ऊपर नज़र डालते हैं, लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। इनके अलावा कोई जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखेंगे श्रीलंका वुमेन्स का जो कि बेस्ट प्लेयर सारे टीम पे होना चाहिए। देखो आई रनावीरा एक हो गई, सी अटापट्टू, के दिलहरी, इनके अलावा ओ रणसिंघे को भी यहाँ से पिक कर सकते हो। एस कुमारी भी इंपॉर्टेंट है, तो वो गेंदबाजी जो पहले करेगी तो उनके अनुसार हम लोग देखेंगे। बल्लेबाजी पे एकमात्र यहाँ पर हर्षिता की बात करें, ज़बरदस्त खेलती है, काफ़ी टाइम देती है, ऐसा लगता है कि ओडीआई की तरह खेलती है। तो यहाँ से तीन प्रॉपर जो मैं पिक किया हूँ, एक मैं पिक करूँगा वो गेंदबाजी बल्लेबाजी पर निर्भर करेगा। इनके अलावा इंग्लैंड वुमेन्स स्ट्रोंग है, तो यहाँ से एमी जोन्स यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाएगी। डी वेट, हेदर के नाइट, एम बाउचर कितने नंबर पे आती है बल्लेबाजी के लिए, ये देखना दिलचस्प होगा। एक एफसी यहाँ से आ जाएगी। देखो डी गिब्सन भी खेलेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, एक बढ़िया ऑलराउंडर है। बाकी गेंदबाजी पे केट क्रॉस, सारा ग्लेन, इनके अलावा एल बेल, आई वोंग में से कोई एक खेलेगा तो उनके ऊपर हम लोग चल जाएंगे। तो एल आई वोंग का खेलने का चांस काफ़ी ज़्यादा अधिक, क्योंकि इनके खिलाफ खेल भी चुकी है। बाकी एक प्लेयर जो मैं श्रीलंका वुमेन्स का पिक करने वाला हूं, तो हो सकता है मैं बल्लेबाजी में एच समर विक्रमा को ले लूं या फिर गेंदबाजी में ओ राणा सिंह, जो कि कुछ हद तक गेंदबाजी सॉरी बल्लेबाजी ये कर लेती है।
कैप्टन वीसी का देखा जाए चॉइस तो यहाँ पर थोड़ा सा समझना होगा, क्योंकि इंग्लैंड वुमेन्स का जो है वो कैप्टन वीसी का जो बेस्ट चॉइस एनी स्काइवर होती थी वो नहीं खेल रही है। तो अब ऐसे स्थिति में ना सोफी लेस्टोन खेल रही है तो एक बढ़िया कांटे के मुकाबला होगा, यहाँ पर श्रीलंका भी पलटवार कर सकती है। तो फिलहाल के लिए सियाटा पट्टू अगर यदि गेंदबाजी करती है तो बढ़िया चॉइस है कैप्टन बीसी का, बाकी नहीं तो मैं यहाँ से देखा जाए तो हेदर के नाइट को मैं यहाँ से बीसी दे रहा हूँ और यहाँ पर एक केपसी को यहाँ पर मैं कैप्टनसी दे रहा हूँ। बाकी सियाटा पट्टू का न्यूज मिले कि गेंदबाजी करेगी तो मैं कैप्टन बीसी एक एफ सी आर सियाटा पट्टू के ऊपर ही जा सकता हूँ। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए आप ये टीम सेव करके रखो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा। कहाँ? अपने Telegram channel domestic playing eleven पे। तो फिलहाल के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ भगवान की कृपा से हम लोगों का यह रिजल्ट बेहतर जाए।